नमस्कार फ्रेंड फ्रेंड हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे चैनल पे daily UP triple S C assistant boring technician की तैयारी कराई जा रही है और आप भी जानते हैं कि इसका एग्जाम जनवरी में होना है। तो फ्रेंड अगर आप लोग घर बैठे तैयारी करना चाहते हैं तो आप लोग जो है असिस्टेंट बोरिंग टेक्नीशियन की सिलेबस के अकॉर्डिंग बुक लेना मत भूलिएगा। और मैं जो है असिस्टेंट बोरिंग टेक्नीशियन की फिजिक्स के क्वेश्चन को कंप्लीट करा रहा हूँ फ्रेंड, जिसमें बात की जाए तो ट्वेंटी क्वेश्चन तक सॉल्व करा दिए गए हैं। आज हम लोग ट्वेंटी प्लस आगे से क्वेश्चन को सॉल्व कराएंगे। अगर आपने इसमें फॉर्म को फिलअप किया हुआ है और आप अभी तक बुक नहीं लिए हैं तो ज़रूर आप लोग ले लीजिएगा। और ये आप देख सकते हैं ये बुक का पेज कवर है, ये आप देख सकते हैं ये बुक, ये जो बुक आपको दिखाई दे रही है ये फ्रेंड इस लेवल पे रहेगी। उसके बाद ये आप देख सकते हैं पूरी तरह से इसमें दिखाया गया है कि क्वेश्चन किस लेवल पे रहने वाला है, ये आप सारा कुछ आप देख सकते हैं। बाकी आपको ये बुक जो मिलने वाली है ये आपको एक सौ पचास प्लस पचास पेज प्लस मिलने वाला है, मतलब आप कह सकते हैं एक सौ पचपन पेज आपको इसमें मिलने वाला है। तो मैं आप सभी से कहना चाहूँगा इस बुक को लेना मत भूलेगा। बाकी इसमें सभी कुछ दिया गया है, हिंदी से लेकर हर एक पार्ट इसमें आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आपने नहीं लिया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, वहां से जाके तुरंत जो है डाउनलोड करना मत भूलेगा। लेके घर बैठे आप अच्छे से तैयारी करें। बाकी जो है आपको सारे क्वेश्चन इसमें देखने को मिल जाएगा।
तो फ्रेंड आप देख सकते हैं इसके पहले हमारे चैनल पे आप लोग के लिए 20 क्वेश्चन तक सॉल्व कराया गया था, जिसमें जो है आप देख सकते हैं लंबाई की न्यूनतम इकाई पूछा गया था। तो ये हमारा जो है ऑप्शन यहाँ पे फार्मा फर्मी मीटर जिसे कहते हैं, मतलब यहाँ पे हमारा डी ऑप्शन ही करेक्ट था। बाकी हम लोग आगे से जो है क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। इसमें देखिए पूछा क्या गया है कि क्यूसेक में क्या मापा जाता है, जो क्यूसेक होता है फ्रेंड इससे हम लोग क्या माप सकते हैं। तो ए में देखिए जल की शुद्धता, बी में जल की गहराई, सी में जल का बहाव, डी में जल की मात्रा। तो हमारा जो है क्यूसेक का क्या ऑप्शन इसमें होगा, आप लोग कमेंट जरूर करें ताकि मालूम चल सके कि हाँ आप भी हमारे वीडियो को देख रहे हैं और डेली आप जो है क्लास को ज्वाइन कर रहे हैं। तो हमारा 21 का जो ऑप्शन निकल के सामने आ रहा है वो हमारा यहाँ पे जो ऑप्शन निकल के आएगा वो हमारा सी ऑप्शन सही होगा, जल के बहाव को जो है मापा जाता है क्यूसेक के द्वारा। तो 21 का जो ऑप्शन निकल के आ रहा है वो हमारा सी ऑप्शन करेक्ट होगा, सी ऑप्शन हमारा सही है। बाकी आप यहाँ देख सकते हैं 22 नंबर पे, 22 नंबर पे जो ऑप्शन दिया जा रहा है इसमें पूछा क्या जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक वायुमंडल के ओजोन परत की मोटाई नापने वाली इकाई है। तो जो वायुमंडल की जो परत ओजोन परत होती है उसकी मोटाई नापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है। तो ए में देखिए नॉट, बी में डॉब्सन, सी में पॉज, डी में मैक्सवेल। तो हमारा क्या होगा 22 नंबर का, 22 नंबर का। आप लोग कमेंट जरूर करें। बाकी चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक शेयर अपने मित्रों के पास जरूर शेयर करें ताकि उनको भी जानकारी हो सके कि हमारे छोटे से चैनल पे आप लोग के लिए लाइव क्लासेस मतलब ऑफलाइन क्लासेस स्टार्ट कर दी गई। तो यहाँ पर हमारा जो ऑप्शन निकल के आ रहा फ्रेंड वो डॉब्सन का नियम जो आप लोग सुने होंगे तो वही ऑप्शन इसमें दिखाया जा रहा है, जिसमें से बी ऑप्शन हमारा सही होगा। ओजोन परत की मोटाई नापने वाली इकाई जो होती है वो डॉब्सन हमारा बी ऑप्शन ही करेक्ट होगा।
बाकी आप देख लीजिए फ्रेंड, यहाँ पे ऑप्शन भी सही दिया गया है। उसके बाद आगे देखिए फ्रेंड, आगे आप लोग के सामने 23 नंबर, 23 नंबर क्वेश्चन आ चुका है। इसमें देखिए पूछा क्या गया कि डॉबसन इकाई का प्रयोग किया जाता है, जो कि अभी हमने आपको बताया था। तो ए में देखिए पृथ्वी की मोटाई मापने के लिए, बी में हीरे की मोटाई मापने के लिए, सी में ओजोन परत की मोटाई मापने के लिए, डी में शोर के मापन के लिए। तो 23 नंबर का क्या ऑप्शन होगा, 23 नंबर का कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बाकी ये सारा क्वेश्चन आपको जो है बुक में मिल जाएगा। अगर आप बुक लेना चाहते हैं या पीडीएफ लेना चाहते हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। सभी चीज़ों का जो है आपका बात की जाए तो निवारण हो जाएगा। इसी से जो है सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ाया जा रहा है फ्रेंड। सिलेबस के अकॉर्डिंग आप पढ़ाई करिए, गलत वे में पढ़ाई नहीं करना है। तो हमारा 23 का जो ऑप्शन आ रहा है फ्रेंड, वो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है हमारा सी ऑप्शन पे मिल जाएगा। अभी इसके पहले मैंने उसी क्वेश्चन को सॉल्व किया था। ओजोन परत की मोटाई मापने के लिए हम लोग डॉबसन इकाई का प्रयोग किया जाता है, जिसे मैंने अभी आपको बताया था। बाकी आप देख लीजिए यहाँ पे, यहाँ पर हमारा जो है 24 नंबर का, 24 नंबर का क्वेश्चन पे पूछा क्या गया है कि महासागर में डूबी हुई वस्तुओं की स्थिति जानने के लिए निम्न में से किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है महासागर में। तो आप भी जानते हैं जो बड़े-बड़े सागर होते हैं, महासागर होते हैं, उसमें जो डूबी हुई वस्तुएं हो, वस्तु होती हैं उसको हम लोग स्थिति मतलब जानने के लिए किस यंत्र का प्रयोग करते हैं। तो ए में देखिए ऑडियोमीटर का, बी में गैल्वेनोमीटर का, सी में सेक्सटेंट का, डी में सोनार का। तो 24 नंबर का, 24 नंबर का क्या होगा, कमेंट जरूर करें। बाकी चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आपके जो भी मित्र, फ्रेंड्स या रिलेटिव जो भी हो, छोटे भाई हो, उनको भी जानकारी हो सके कि हमारे चैनल पे असिस्टेंट बोरिंग टेक्नीशियन की सिलेबस के अकॉर्डिंग बुक तैयार की गई है, जिसको घर बैठे तैयारी आप कम समय में कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो ऑप्शन निकल के आ रहा है वो हमारा यहाँ पे डी ऑप्शन पे मिल जाता है। डी ऑप्शन पे सोनार ही हमारा करेक्ट होगा। सोनार जिन बच्चों का है उन सभी का करेक्ट होगा। उसके बाद आगे देखिए फ्रेंड, आगे देखिए आप लोग के सामने कुछ व्याख्या दिया गया है जिसे जरूरी है आप लोग के सामने लाना। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं, बोलते हैं सर ये कैसा मतलब आप बता रहे हैं कि इसका जो है व्याख्या बात की जाए पूरी तरह से उनको जानकारी नहीं हो पाता। तो मैं व्याख्या में आपको बताना चाहूँ इसमें दिया क्या गया कि समुद्र में भीतर छिपी हुई वस्तु पनडुब्बी अथवा आइसबर्ग का पता लगाने के लिए सोनार का प्रयोग करते हैं। सोनार का पूर्ण रूप साउंड नेविगेशन एंड रेनिंग, इस, इसमें पारश्रव्य तरंगों को समुद्र के भीतर भेजा जाता है। परिवर्तित होकर लौटने पर तरंगों से वस्तु की स्थिति का पता लगाते हैं। तो आप भी जानते हैं फ्रेंड, इसमें जो है पूरी तरह से दिखा दिया है, बता दिया गया है कि किस टाइप से इसमें काम करता है, ये सोनार क्या चीज़ है, ठीक है। ये साउंड की तरह, आवाज़ की तरह जो है इसको पूरी तरह से पकड़ता है। तो ये हमारा यहाँ पे उत्तर डी ऑप्शन सोनार सही होगा। बाकी आपके सामने दिया गया है 25 नंबर पे कि सोनार निम्नलिखित द्वारा प्रयोग में लाया जाता है। अब आपके सामने ये क्वेश्चन ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्या पूछा गया है, ऑप्शन में क्या दिया गया है कि अंतरिक्ष यात्रियों द्वारा, डॉक्टरों द्वारा, इंजीनियरों द्वारा या नौ चालकों द्वारा, जो चालक होते हैं, नौचालक होते हैं उनके द्वारा। तो क्या होगा, ट्वेंटी की बात की जाए ट्वेंटी फाइव नंबर का, पच्चीस नंबर का पूछा गया है, वन मिनट पच्चीस नंबर का, जी हाँ। तो पच्चीस नंबर का जो ऑप्शन निकल के सामने आ रहा फ्रेंड, वो हमारा यहाँ पे डी ऑप्शन पे मिल जाता है, नौ चालकों के द्वारा। तो यहाँ पर हमारा डी ऑप्शन करेक्ट होगा, डी ऑप्शन हमारा सही है। तो जिन बच्चों का डी ऑप्शन होगा उन सभी का सही होगा। व्याख्या में यहाँ पर थोड़ा सा आप लोग को यहाँ पे दिखा देते हैं कि इसका क्या मतलब होता है व्याख्या में, कि सोनार का प्रयोग नौ चालकों द्वारा किया जाता है। सोनार की सहायता से महासागर में डूबी हुई वस्तु की स्थिति जानने के लिए उच्च आवृत्ति की पारश्रव्य तरंगों को महासागर की गहराई में भेजा जाता है। ये तरंगें उस वस्तु से टकराकर प्रतिध्वनि के रूप में लौट आती हैं, जिनकी सहायता से महासागर में डूबी हुई वस्तु की वास्तविक स्थिति की जानकारी मिल जाती है। तो अब आपको जानकारी मिल गई होगी कि इसका कहने का मतलब क्या है। जो हमारा सोनार होता है, हम लोग क्या करते हैं, इसको जो है महासागर में उतारते हैं। वहाँ पे बात की जाए, जैसे ये हमारा जो है, यहाँ से थोड़ा सा मैं आपको बताना चाहूँगा, जैसे ये हमारा तालाब होता है, ऐसे टाइप से तालाब होता है। उसके बाद हमारी जो वस्तु होती है, जैसे कोई बड़ी चीज़ हो गई, जहाज़ हो गई, कोई वस्तु हो गई, तो हमारा जो सोनार होता है ऐसे प्रवेश करता है। उसके बाद क्या करता है, यहाँ पे टकराता है। जब यहाँ से टकराएगा तो ये आवाज़ की टन, मतलब आवाज़ वहाँ पे साउंड का उत्पन्न होता है, मतलब उत्पन्न होना, आवाज़ वहाँ पे उत्पन्न होता है। उसके अकॉर्डिंग जो है ये सोनार बता देता है कि हाँ, इसके अंदर समुद्र के अंदर कुछ चीज़ें हैं, ठीक है। तो उसी के अकॉर्डिंग मालूम चल जाता है कि हाँ, इसके अंदर जो डूबी गई वस्तु है वो क्या है, तो वहाँ से मालूम चल जाता है। तो महासागर में किसी भी वस्तु को पता लगाने के लिए हम लोग सोनार का प्रयोग करते हैं, जिसे हम लोग यहाँ पे बताए हैं, ठीक है। तो हमारा ये ऑप्शन सही होगा। उसके बाद आगे देखिए, सोनार से काफ़ी क्वेश्चन पूछा जा रहा है फ्रेंड। इसमें देखिए क्या पूछा गया है कि सोनार में हम प्रयोग करते हैं, तो सोनार में हम क्या प्रयोग करते हैं। अब आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए इस क्वेश्चन से। तो एम देखिए, रेडियो तरंगों का, पारश्रव्य तरंगों का, श्रव्य ध्वनि तरंगों का या अवश्रव्य तरंगों का।
तो हमारा 26 नंबर का, 26 नंबर का जो ऑप्शन निकल के आ रहा है, अभी मैंने आपको बताया पाराश्रव्य तरंगों का होता है, यहाँ पे हमारा बी ऑप्शन करेक्ट होगा। बाकी आप यहाँ पे देख लीजिए, तो देख लीजिए ये पाराश्रव्य तरंगे आपके सामने दिया गया है। बाकी आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। इसी टाइप से मैं क्वेश्चन आप लोग के सामने लेके आता हूँ। जो स्टूडेंट नहीं लिए हैं बुक को ले लें, इसलिए कि फ्रेंड अगर आप लोग ये बुक नहीं पढ़ेंगे तो सोच लीजिए फ्रेंड सिलेबस के अकॉर्डिंग बुक बनाया गया है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में होंगे, मतलब एग्जाम को क्रैक करना आपके लिए बहुत मुश्किल की बात होगी। तो ध्यान दीजिए फ्रेंड। बाकी 27 नंबर पर देखिए, 27 नंबर पे क्या पूछा गया कि ध्वनि की तीव्रता को मापने वाला यंत्र है। जो ध्वनि की तीव्रता मापता है वो क्या मापता है? तो ए में देखिए क्रोनोमीटर, बी में एनिमी, एनीमीटर, सी में ऑडियोमीटर, डी में क्या दिया गया फ्रेंड, डी में हमारा ऑडियोमीटर दिया गया है। तो हमारा क्या होगा फ्रेंड, 27 नंबर का क्या दिया है फ्रेंड, 1 मिनट 27 नंबर, जी हाँ, तो 27 नंबर का हमारा जो ऑप्शन निकल के सामने आ रहा है फ्रेंड, ध्वनि की तीव्रता को मापने के लिए हम लोग किसका प्रयोग करते हैं, ऑडियोमीटर का, ऑडियो फोन का करते हैं, सॉरी फ्रेंड ऑडियो फोन का हम लोग उपयोग करते हैं। सी ऑप्शन हमारा सही होगा। तो जिन बच्चों का सी ऑप्शन है उन सभी का सी ऑप्शन सही होगा। ऑडियोमीटर आपके सामने दिया गया है। बाकी थोड़ा सा इसको भी मैं व्याख्या के रूप में आपको दिखा देना चाहता हूँ। किसमें देखिए व्याख्या में दिया क्या गया है कि ऑडियोमीटर द्वारा ध्वनि की तीव्रता का मापन किया जाता है, जबकि एनिमोमीटर द्वारा वायु के वेग की माप मतलब माप की जाती है। तो आप ध्यान दीजिए एनिमोमीटर द्वारा जो क्या होता है, वायु के वेग को मापा जाता है। क्रोनोमीटर एक ऐसा उपकरण है जो तापमान, आर्द्रता, वायु दाब आदि में परिवर्तन होने के बावजूद समय का पूर्ण परिशुद्धता के साथ मापन करता है। ऑडियोफोन दोषयुक्त श्रवण, श्रवण शक्ति में सुधार लाने के लिए प्रयोग किया जाने वाला उपकरण है। तो ये आप ध्यान दीजिए, ऑडियो फोन हमारा यह बता दिया कि क्या इसका काम होता है, ठीक है। तो अब आपको ध्यान देना है 28 नंबर पे देखिए क्या पूछा गया है, 28 नंबर पे कि एनिमोमीटर से निम्नलिखित में से किसका मापन किया जाता है। तो अभी मैंने आपको बताया, अभी मैंने क्वेश्चन भी आपको समझाया। अब बताइए आप क्या ऑप्शन होगा, कमेंट जरूर करें। पानी के बहाव की गति का, या पानी की गहराई को, या पवन वेग का, या प्रकाश की तीव्रता का। तो 28 नंबर का, 28 नंबर का जो हमारा ऑप्शन निकल के सामने आ रहा वो हमारा यहाँ पे क्या होगा, एनिमोमीटर का पवन वेग का इस्तेमाल किया जाता है। पवन वेग के लिए हम लोग इसका प्रयोग करते हैं। यहाँ पे हमारा क्या ऑप्शन होगा, सी ऑप्शन करेक्ट होगा, सी ऑप्शन हमारा सही है। तो फ्रेंड क्वेश्चन कैसे लग रहा है जरूर आप कमेंट करके बताइएगा। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर जो स्टूडेंट इस बुक को लेना चाहते हैं उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स को आप जरूर एक बार चेक करिए, इसलिए फ्रेंड कि आपकी ज़रूरत की चीज़ें वहीं से मिलेंगी। तो निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है ये आपको बताना है।
तो सुमेलित मतलब ऐसे क्वेश्चन जो है अभी ट्यूबवेल ऑपरेटर में पूछे गए थे, जिसमें से आप फ्रेंड विश्वास करेंगे कि बहुत से बच्चे क्वेश्चन को कर ही नहीं पा रहे थे। तो उसी के लेवल से सारे क्वेश्चन आपको मिल रहे हैं फ्रेंड इसमें। उसमें जो है जैसे मिलान टाइप्स होते हैं उसी टाइप से क्वेश्चन पूछे गए थे और ये सारे क्वेश्चन भी मैं आपको इसी अकॉर्डिंग दे रहा हूँ। तो इसमें देखिए एनोमोमीटर की वायु की चाल की पूछा गया है, अमीटर जो होता है विद्युत धारा, टैकी टैंकियोमीटर जो होता है दबांतर, या पायरोमीटर हमारा उच्च ताप। तो इसमें से कौन से एक ऐसा है जिसे सुमेलित मतलब मिला हुआ चीज इसमें नहीं है, 29 नंबर का। तो 29 नंबर का हमारा जो है यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट होगा। टैंकियोमीटर जो होता है वो दबांतर का नहीं होता है, तो यहाँ पे सी ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा। बाकी फ्रेंड आगे देखिए, ये देख लीजिए आप लोग के सामने दिया गया है। उसके बाद थर्टी नंबर, तीस नंबर पर देखिए क्या पूछा है कि गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत किसने दिया था। तो ये आपको बताना है गुरुत्वाकर्षण का। तो यहाँ पे जो है आपके सामने जो है दे दिया है चार्ल्स न्यूटन में, आइजैक न्यूटन में, चार्ल्स बेबेज ने और जॉन एडमंड्स ने। तो यहाँ पर हमारा जो ऑप्शन निकल के आ रहा है फ्रेंड वो आपके सामने दे दिया गया है। वो हमारा यहाँ पे क्या होगा, वो हमारा आइजैक न्यूटन, मतलब यहाँ पे हमारा बी ऑप्शन पे मिल जाता है। बाकी थोड़ा सा व्याख्या दिया, मैं व्याख्या आपके सामने रखूंगा फ्रेंड, ताकि आपको पूरी तरह से जानकारी मिल सके और अच्छे से आप एग्जाम को क्वालिफाई कर सकें। तो इसमें देखिए पूछा क्या गया, व्याख्या में दिया क्या गया है कि गुरुत्वाकर्षण पदार्थों द्वारा एक दूसरे की ओर आकृष्ट होने की प्रवृत्ति है और प्रवृत्ति है। शाह आइजैक न्यूटन ने गति के तीन नियमों एवं गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत का प्रतिपादन किया है। न्यूटन ने अपनी भौतिक खोजों के आधार पर बताया है कि पृथ्वी ही दुनिया, पृथ्वी ही नहीं अपितु विश्व का प्रत्येक कण दूसरे कण को अपनी ओर आकर्षित करता है। कणों के बीच कार्य करने वाले पारस्परिक आकर्षण को गुरुत्वाकर्षण गुरुत्वाकर्षण और उससे उत्पन्न बल को गुरुत्वाकर्षण बल कहा जाता है। तो आप समझ सकते हैं इसमें बताया क्या गया है कि न्यूटन ने अपनी भौतिक खोजों के आधार पर बताया कि पृथ्वी की कि पृथ्वी ही नहीं अपितु मतलब जो है विश्व का प्रत्येक कण, विश्व का प्रत्येक कण ऐसा होता है जो अपनी तरफ एक दूसरे को खींचता है, जिसे हम लोग मैग्नेटिक कह सकते हैं, चुंबक कह सकते हैं। ठीक है, तो यही हमारा गुरुत्वाकर्षण से पूरी तरह से मिलता है, जिसे हम लोग आइजैक न्यूटन बोलते हैं। यहाँ पर हमारा जो है बी ऑप्शन करेक्ट होगा। तो ये थे फ्रेंड थर्टी क्वेश्चन आज के, और क्वेश्चन कैसे लगे जरूर आप कमेंट करके बताइएगा। जिस टाइप से मैं क्वेश्चन दे रहा हूँ, और ये जो बात की जाए फ्रेंड व्याख्या टाइप से सारे क्वेश्चन आपके सामने मैं लेके आ रहा हूँ फ्रेंड। ये सारे क्वेश्चन आपको इस बुक में मिलने वाले हैं, आप लेकर घर बैठे तैयारी करें। और फ्रेंड मैं आपसे लास्ट में कहना चाहूँगा, अगर अभी भी आप बुक नहीं लिए तो ज़रूर ले लें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी बच्चे जुड़ सकें और डेली आप लोग क्लास को ज्वाइन करें। और क्वेश्चन कैसे लगा ज़रूर एक बार आप अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा, लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करिएगा। So thanks for watching and bye bye.